हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम अपना चैप्टर चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर थर्टीन में एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट थ्री का हम थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। तो इसमें दे रखा है C S A of a cone. C S A मतलब curved surface area of a cone is three zero eight square square centimetre and its slant height is fourteen centimetre. Find, इसमें दो चीज़ें आपको बतानी है, रेडियस ऑफ द बेस यानी रेडियस बताना आपको, एंड सेकंड पार्ट है T S A of the cone यानी कोन का आपको टी एस ए बताना है। तो ये आपका कोन इस यहाँ पे बनाया है, तो इसमें स्लैंट हाइट फोर्टीन सेंटीमीटर दे रखी है और इसका सी एस यानी कर्व्ड सरफेस एरिया दिया हुआ है, इसकी रेडियस नहीं दे रखी है और टी एस ए आपको निकालना है। दो चीज़ें आपको बतानी है। तो स्टूडेंट्स, हम अपना यहाँ से आंसर लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो पहले पहली बात तो हमें क्या करना है, C S A of cone, C S A of cone, cone का सी एस ए का फार्मूला है पाई आर एल, ये स्टेटमेंट नंबर वन होगी। अभी C S A of cone, C S A of cone है वो कितना दे रखा है, थ्री जीरो एट और ये सेंटीमीटर स्क्वायर, ये स्टेटमेंट नंबर दो होगी। अभी सी एस ए ऑफ कोन, ये भी C S A of cone, left hand side बराबर तो राइट हैंड साइड भी बराबर नीचे, तो इस यहाँ पे क्या करेंगे, comparing, comparing one and two, one और टू को कंपेयर करते हैं तो क्या होता है, ये pi R L is equal to three zero eight, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे स्लैंट हाइट, यहाँ पे एक चीज़ और लिख लेते हैं, एल इज इक्वल टू कितना दे रखा है, फोर्टीन सेंटीमीटर, ये स्लैंट हाइट दे रखी है, तो वो एल, एल से लिखते हैं तो एल आपका स्लैंट हाइट होता है, तो फोर्टीन सेंटीमीटर ये दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ से पाई की वैल्यू आपको ट्वेंटी टू बाई सेवन पता ही है, आर का नहीं पता है, एल कितना दे रखा है आपका फोर्टीन, ठीक है, और is equal to three zero eight. तो यहाँ से हम क्या करते हैं, यहाँ से कट कर देते हैं, सेवन वन जा और सेवन टू जा, तो ये क्या हो गया, टू को इससे करते हैं twenty forty four multiply R और equal to three zero eight, ठीक है। अभी आर की वैल्यू निकालनी है तो आर को आप इधर रखेंगे और ये थ्री जीरो एट और अपॉन फोर्टी फोर कर देंगे, या फोर्टी फोर अपॉन में चला जाएगा। तो स्टूडेंट्स अगर बड़े नंबर के टेबल से काटते हैं तो बड़े नंबर के टेबल से काट सकते हैं, नहीं तो छोटे नंबर से काटते हैं। तो इलेवन फोर जा होते हैं ना, इलेवन टू जा और इलेवन एट जा, फिर फोर वन जा और फोर सेवन जा, तो दिस इम्प्लाइज क्या हो गया, are is equal to seven और ये सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमारा आर कितना आ गया, ये सेवन सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हम लोग क्या करते हैं, रेडियस का हमें पता चल गया, आर हमारा सेवन सेंटीमीटर आ गया। तो फर्स्ट पार्ट तो आपका यहीं पे कंप्लीट हो गया, रेडियस निकालनी थी। दूसरी बात है टी एस ए ऑफ कोन। तो टी एस ए ऑफ कोन के लिए हम क्या करते हैं, T S A of cone, T S A of cone का जो फार्मूला है वो क्या होता है, पाई आर एल और प्लस पाई आर स्क्वायर. ये तो पाई आर एल इसका सी एस ए होता है और ये नीचे सर्कल होता है वो है, तो इसको थोड़ा सा हम कंबाइन कर देते हैं तो ये पाई आर हो गया, पाई आर हो गया, तो यहाँ पे एल प्लस आर, ये फार्मूला आपका टोटल फार्मूला बन जाएगा, शॉर्ट फार्मूला बन जाएगा, छोटा फार्मूला बनता है, ठीक है। तो क्या हो गया ये T S A of cone, T S A of cone का फार्मूला क्या बनेगा आपका, पाई आर और ये एल प्लस आर, ये वाला फार्मूला बनता है। अब इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं तो ये twenty two by seven, R आपका कितना, आर यहाँ पे हमारा सेवन आ गया है। उसके बाद मल्टीप्लाई, एल कितना हमारा, एल यहाँ पे फोर्टीन दे रखा है यहाँ पे, तो फोर्टीन प्लस और ये आर कितना, फिर ये सेवन आ गया। तो यहाँ पे क्या करते हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन और ये मल्टीप्लाई सेवन और ये कितना आ गया ट्वेंटी वन आ गया। तो सेवन से तो सेवन कैंसिल हो गया। तो हम क्या करते हैं ट्वेंटी वन को और ये ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना आ गया बयालीस और ये बयालीस आ गए, तो टू तो चार सौ बासठ आ गए। तो ये फोर सिक्स टू और ये सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आपका आंसर कितना रहेगा four six two square centimetre आपका जो टोटल सरफेस एरिया है वो कोन का आ जाएगा। तो इस तरह से स्टूडेंट्स हम लोग अपना ये वाला क्वेश्चन कर सकते थे। अब स्टूडेंट्स हम अपना फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन में क्या है, a conical tent is ten metre high and the radius of the base is twenty four metre. Find, इसमें फर्स्ट पार्ट में स्लैंट हाइट फाइंड आउट करना और सेकंड पार्ट में cost of canvas required to make the tent if one square metre cost rupees seventy. तो थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, थोड़ा सा हम शॉर्ट में इसको करने की कोशिश करते हैं। तो इसको यहाँ से लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ से लिखते हैं height, height of cone, cone की हाइट है उसको एच से डिनोट करते हैं, वो कितनी है टेन मीटर, ठीक है। रेडियस, रेडियस को आर से डिनोट करता हूँ, रेडियस है आपकी ट्वेंटी फोर मीटर। अब इस स्लैंट हाइट का हमें नहीं पता है, स्लैंट हाइट को एल से डिनोट करते हैं। तो एल का फार्मूला क्या आपका, ये आपको याद रख लेना है, ये होता है आपका आर स्क्वायर और प्लस एच स्क्वायर, ठीक है। तो एल आपका कितना आ जाएगा, आर कितना आपका यहाँ से, आर यहाँ पे ट्वेंटी फोर और इसका स्क्वायर हो गया और प्लस एच यानी टेन और इसका स्क्वायर हो गया। इसको जब आगे सोल्व करते हैं तो ये कितना आएगा, चौबीस का तो पाँच सौ छिहत्तर हो गया और प्लस दस का ये सौ और जुड़ गया, ठीक है। दस का तो सौ होता है ना, तो ये एल कितना आ गया, छः सौ छिहत्तर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे छः सौ छिहत्तर का जो स्क्वायर रूट निकालते हैं तो this implies L कितना आ गया आपका, छब्बीस आ गया। और ये छब्बीस क्या रहेगा आपका, यहाँ पे मीटर में दे रखा तो ट्वेंटी सिक्स मीटर आ गया। तो फर्स्ट पार्ट तो आपका यहीं पे हो गया, फर्स्ट पार्ट आपको यहाँ से कर लेना है। फर्स्ट पार्ट में स्लैंट हाइट पूछी थी टेंट की, तो स्लैंट हाइट आपको 26 मीटर मिल जाएगी। अब स्टूडेंट्स दूसरे नंबर पे cost of canvas required to make the tent, तो टेंट है उसमें उसका टेंट का सी एस से निकलेगा, तो C S C of tent, तो हमें सारी चीज़ें पता चल गया। तो C S C of tent, तो हम लोग क्या करेंगे, कैनवस रिक्वायर्ड फॉर टेंट, तो यहाँ पे canvas required for tent, required for tent वो क्या आएगा, वो होगा आपका पाई आर एल, ठीक है। तो पाई आपका twenty two by seven, R कितना निकला हमारा, आर हमारा स्टार्टिंग में दे रखा था, आर हमारा दे रखा था रेडियस से ना, रेडियस ट्वेंटी फोर दे रखी थी, तो ट्वेंटी फोर और एल कितना है ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। ये आपका आ जाएगा और ये स्क्वायर मीटर में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमें इसको कुछ नहीं करना है, तो अभी कॉस्ट निकाल देते, cost of, cost of one square metre canvas, ठीक है। तो रुपीज़ कितना आ गया वो सेवेंटी आ गया, ठीक है। तो cost of tent, cost of tent, tent की जो कॉस्ट है वो क्या आएगी आपकी, यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ twenty two by seven, twenty four multiply twenty six और मल्टीप्लाई सेवेंटी। तो यहाँ से मैं इसको सेवन से इसको कट कर देता हूँ तो ये टेन आ गया। अब इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो मल्टीप्लाई करते हैं तो twenty two, twenty four, twenty six, twenty two, twenty four multiply twenty six और मल्टीप्लाई टेन, और ये सारे रुपीज़ में आ जाएंगे। तो ये आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आएगा वो हम अभी देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स जब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा जो आंसर आएगा वो तेरह सात सौ अट्ठाईस, तेरह सात सौ अट्ठाईस और ये टेन के लिए जीरो आ जाएगा, ठीक है। One three seven two eight zero, one three seven two eight zero, ठीक है। ये आपका इतनी रुपीज़ आ जाएगा। ये आपका मल्टीप्लाई आपको करना है, मल्टीप्लाई आपने करके देख लिया है, ठीक है। अभी स्टूडेंट्स हम अपना होमवर्क का देख लेते हैं। तो होमवर्क में स्टूडेंट्स क्या करना है, solve exercise thirteen point three in fair notebook. Students आपको एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट थ्री है वो फेयर नोटबुक में सोल्व करनी है और ये काम आपको एनसीईआरटी कॉर्नर से कर लेना है। Thank you students.